दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाऊंगा तीन अंक का भिन्न का जोड़ और उसके बाद मैं आपको सिखाऊंगा तीन अंकों का भिन्न का घटाव। ठीक है, तो आइए हम सीखते हैं। पहले हम क्या करेंगे, सीखने से पहले कुछ बेसिक चीज़ समझ लेते हैं। देखिए, ऊपर वाले संख्या को हम बोलते हैं अंश। क्या बोलते हैं? अंश बोलते हैं। ठीक है, और नीचे वाले संख्या को बोलते हैं हम लोग हर। ये आप लोग जानते होंगे, क्या बोलते हैं? हर बोलते हैं। ठीक है ना। तो देखिए, हर में जितना भी संख्या है उन सब का क्या करेंगे हम, एलसीएम यानी लघुत्तम करेंगे। <clears throat> तो देखिए यहाँ पर है दो तीन पाँच, इसका जब हम लघुत्तम करेंगे तो देखिए कितना आता है। देखिए कैसे करते हैं, देखिए यहाँ पर कर लेते हैं हम दो तीन पाँच, इसका जब लघुत्तम करेंगे तो दो से लगाएंगे, दो एकान दो, फिर तीन, फिर पाँच, फिर क्या करेंगे हम, तो तीन देंगे यहाँ पर, एक का एक देंगे, फिर तीन एकान तीन, फिर यहाँ पर हम पाँच लिखेंगे। अब इस पाँच को हम यहाँ पर लिखेंगे तो एक का एक होगा, एक का एक और पाँच एकान पाँच। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे कि इन सभी को गुना करेंगे तो कितना आएगा, दो तिया छः, छः पंचे तीस, तो लघुत्तम कितना आएगा, यहाँ पर लेंगे बराबर, ठीक है, <clears throat> यहाँ पर लेंगे हम तीस। ठीक है, अब देखिए तीस आया। अब देखेंगे कि दो कान को कितना बार पढ़े तो तीस आएगा। तो अगर ये नहीं समझ में आया तो देखिए इस तीस को दो से भाग देंगे हम। देखिए दो को तीस से भाग देंगे तो दो एक कान दो, तीन में से दो गया तो एक, ये जीरो तारेंगे, दो पंचे दस। ठीक है, तो भागफल कितना आया, ये पंद्रह आया। इस पंद्रह को इन ऊपर वाले संख्या से गुना करना है, किससे, तो देखिए इससे करेंगे गुने पंद्रह। ठीक है, तो पंद्रह को जो हम पाँच से गुना करेंगे तो कितना आएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर, तो यहाँ पर हम पचहत्तर देंगे। ठीक है, फिर यहाँ पर जोड़ है तो हम यहाँ पर जोड़ देंगे। अब तीन कान को कितना बार पढ़िएगा तीस आएगा, तो तीन ध्यान तीस, ध्यान रखिए तीन ध्यान तीस, दस बार में तो गुने दस। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, तो इसको गुना करेंगे तीन ध्यान तीस दस बार में, फिर इस दस को जब तीन से गुना करेंगे तो ये तीस आएगा, दस तिया तीस आएगा, फिर प्लस है तो प्लस दीजिए। अब देखिए क्या करेंगे कि पाँच को कितना बार पढ़िएगा तो ये तीस आएगा, तो पाँच का पाँच, पाँच दूना दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौका बीस, पाँच छः पच्चीस, पाँच छः तीस, छः बार में तो गुने छः। ठीक है, आप सॉरी यहाँ पर छः होगा, मैंने चार डाल दिया हूँ, यहाँ पर छः होगा। छः को जब चार से गुना करिएगा तो छः चौक कितना आएगा, ये आएगा आपका चौबीस। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इन तीनों संख्या को आपस में जोड़ेंगे। तो जोड़ेंगे कैसे, देखिए पचहत्तर और तीस को जोड़ेंगे तो ये एक सौ पाँच आएगा। एक सौ पाँच और चौबीस कितना आएगा? एक सौ उनतीस आएगा, ठीक है, एक सौ उनतीस, ठीक है। और ये बट्टे में तीस है तो तीस दीजिए, ठीक है। ये कटने वाली संख्या नहीं है तो इसको यहीं पर छोड़ दीजिए, यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आइए हम आप तीन अंकों का भिन्न का घटाव देखते हैं। देखिए जैसे उसमें किए हैं लघुत्तम, उसी तरह हम इसमें भी करेंगे। तो देखिए कैसे करते हैं, आठ पाँच दो का यानी हर का लघुत्तम करेंगे। तो लिखेंगे यहाँ पर आठ पाँच दो, इसका एलसीएम करेंगे, ठीक है। तो दो से अपन लगाते हैं तो दो चौका आठ, पाँच का पाँच, दो एकान दो, फिर चार, चार एकान चार, फिर पाँच, ठीक है। अब देखिए फिर पाँच लगाएंगे तो एक, यहाँ पर भी एक ही होगा, फिर पाँच एकान पाँच एक, ठीक है। अब, अब हम क्या करेंगे कि इन तीनों का एलसीएम निकालेंगे कितना आएगा, दो चौका आठ, आठ पंचे चालीस, यही आएगा ना। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे सबका लघुत्तम कितना आया चालीस। अब आठ का भागा लगाइए चालीस में तो कितना आएगा पाँच, यानी आठ पंचे चालीस। तो पाँच को नौ से गुना कर लिए, नौ गुने पाँच तो नौ पंचे पैंतालीस, ठीक है। माइनस लगाए तो माइनस लगाइए, ठीक है। अब देखिए सात को कितना, सॉरी पाँच को कितना पर चालीस आएगा तो पाँच अट्ठे चालीस, ठीक है, आठ बार में तो गुने आठ, ठीक है, तो सात अट्ठे कितना हो जाएगा छप्पन हो जाएगा, ठीक है। माइनस है माइनस लगाइए, दो को कितना पड़ेगा चालीस आएगा तो बीस बार में नहीं, तो देखिए चालीस को जब आप चालीस को जब दो से भाग लगाएंगे तो ये कितना दो बार में कटे, दो दो ना चार, ये जीरो यहाँ बढ़ जाएगा तो बीस बार में आएगा तो गुने बीस, ठीक है। अब बीस को जब दस से गुना करता है बीस ध्यान दो सौ, ठीक है। अब देखिए पैंतालीस माइनस, देखिए ये माइनस और ये माइनस क्या हो जाएगा, माइनस माइनस क्या होता है प्लस, तो क्या करेंगे हम इसको जोड़ेंगे तो दो सौ छप्पन आ जाएगा, ठीक है। बट्टे चालीस है तो चालीस लगाइए। अब हम क्या करेंगे कि देखिए पैंतालीस में से छप्पन, दो सौ छप्पन नहीं घटेगा, तो हम क्या करेंगे कि दो सौ छप्पन में से पैंतालीस घटाएंगे, दो सौ छप्पन माइनस पैंतालीस, छः में से पाँच गया तो एक, ठीक है, पाँच में चार गया तो एक, ठीक है, और ये दो का दो, तो दो सौ ग्यारह देंगे। लेकिन छोटी संख्या में से बड़ी संख्या घटता है तो ये माइनस का लगाया जाता है, ठीक है।
बौआ के अथी।
तो छोटी संख्या में से बड़ी संख्या करता है तो ये माइनस में होता है। अगर नहीं समझ आता, देखिए ये भी होता है कि देखिए ये कुछ नहीं है तो प्लस में है, ठीक है, और ये क्या है माइनस में है, तो प्लस माइनस माइनस ही होता है, ठीक है। बट्टे में कितना है चालीस है तो चालीस लगाइए, यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि तीन अंकों का भिन्न का जोड़ और घटाव सीख गए होंगे। अगर इसी तरह अपना मैथ को मजबूत बनाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों भी शेयर करें। धन्यवाद।